चार्जर हमारे पास बहुत एक्सपेंसिव, चार्जर हमारे पास बहुत कम रेट में, हम एक्सपेंसिव की तरफ क्यों भागना चाहिए, क्यों हमें चार्जर की जरूरत पड़ती है? हमारे घर में सप्लाई ऑलरेडी आ रही है, डायरेक्ट इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस लगा देने चाहिए थे। ये सारे क्वेश्चन के आंसर इस वीडियो में मिलेंगे और एक बहुत important क्वेश्चन जो यहां से बनेगा ही बनेगा इस साल, Half वेव और Full Wave Rectifier. चलिए शुरू करते हैं। देखो, इस टॉपिक पर तो अपन बाद में बात करेंगे कि हमारे घर में एसी सप्लाई क्यों आ रही है, वो हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के चैप्टर के टाइम पर या ट्रांसफार्मर जब अपन पढ़ेंगे तब। मगर हमारे घर में एसी तो आ गई, अब अब सप्लाई तो आ गई, मगर जितने इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं ये सब काम कर रहे होते हैं डीसी के ऊपर। डीसी मतलब कि डायरेक्ट करंट, जो अपनी डायरेक्शन भी नहीं बदलता, मैग्नीट्यूड भी नहीं बदलता। तो अब हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो ये जो प्रोसेस होती है, the process of converting an alternating current और वोल्टेज इनटू डायरेक्ट करंट और voltage is known as rectification. इस प्रोसेस को बोलते हैं रेक्टिफिकेशन, और ये हमारे पास जो डिवाइस करके देता है उसे अपन बोलते हैं Rectifier. तो ये तो क्लियर हुआ। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये कि अपन एसी और डीसी को फील नहीं कर पाते, तो पहले फील कर लेते हैं। एक्चुअली में अगर अपन एसी को देखें तो इस समय करंट है हमारे पास क्लॉकवाइज, then फिर हो गया ये एंटी क्लॉकवाइज। मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि ये कंटिन्यूअसली अपनी डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों बदल रहा है। कौन? हमारे पास एसी। अब अगर अपन लोग बात करें डीसी की, तो डीसी अपन से ये कहता है मेरे को इधर ही जाना है, इधर ही जाएगा, मैं मैं अपनी डायरेक्शन बदलने वाला नहीं है, मैं अपना मैग्नीट्यूड बदलने वाला नहीं है, ना डायरेक्शन बदलूंगा ना मैग्नीट्यूड बदलूंगा, दोनों चीजें फिक्स रखने वाला हूं। तो ये डीसी था अपने पास। अब अगर मुझे एक एसी को डीसी में लेकर जाना है तो क्या करना पड़ेगा भाई? एसी तो बोल रहा है मैं मैग्नीट्यूड बदलूंगा, तो मैग्नीट्यूड को भी कांस्टेंट करना पड़ेगा। एसी बोल रहा है मैं डायरेक्शन बदलूंगा, तो हमें डायरेक्शन को भी रोक कर रखना पड़ेगा कि नहीं, डायरेक्शन नहीं बदलनी चाहिए, तभी तो एसी डीसी बनेगा। सबसे बड़ा शत्रु कौन है, अपना बड़ा एनिमी कौन है? डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड। तो अपना बड़ा एनिमी जो है वो है डायरेक्शन, क्योंकि मैग्नीट्यूड तो मैं किसी और तरह से फिल्टर विल्टर लगा के कांस्टेंट कर लूंगा, मगर मैं किस चीज को नहीं बदल सकता? डायरेक्शन को। तो मुझे डायरेक्शन को सबसे पहले सेम रखना है। तो जैसे दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं ना, वैसे ही दो तरह के Rectifier होते हैं। अब उनको अपन <laughs> देखते हैं और वो कहना क्या चाहते हैं। कहना ये चाहते हैं, देखो दोस्तों यहां पर ये मेरे पास एक एसी है, कंटिन्यूअसली ये जो पल्स है ये अपना मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन बदल रहा है। अब मुझे चाहिए आउटपुट। सबसे पहली चीज मैंने क्या बोला, मैं मैग्नीट्यूड की तरफ अब नहीं, अभी नहीं सोच रहा, मैं सोच किसकी तरफ रहा हूं, मैं सोच रहा हूं इस समय डायरेक्शन की तरफ। तो या तो पहले टाइप के लोग जो ये कहते हैं अच्छा यहां अंगूठे में प्रॉब्लम हो गई, एक काम करो अंगूठा ही काट दो। तो यहां पर पहला टाइप आया कि यार डायरेक्शन बदल रहा है, डायरेक्शन बदल रहा है तो एक काम करो, एक ऐसा सर्किट बनाओ जो पॉजिटिव Half को तो अलाउ करे मगर नेगेटिव को अलाउ ही ना करे। तो आपको आउटपुट में सिर्फ एक ही डायरेक्शन मिलेगी क्योंकि पॉजिटिव है, नेगेटिव मिल ही नहीं रहा।
ये पहली वैरायटी। अच्छा, इसमें यह दिक्कत नहीं है कि पॉजिटिव मिलेगा नेगेटिव नहीं मिलेगा, कोई भी एक लोब मिलेगा, या नेगेटिव Half मिलेगा या पॉजिटिव Half मिलेगा, कोई भी एक, तो डायरेक्शन तो नहीं बदलने वाली। तो ये हो गया पहली वैरायटी, पहले टाइप के लोग। जो दिक्कत है उतना पार्टी काट डालो, दिक्कत ही खत्म हो गई हमेशा के लिए, उड़ा दिया, लड़ाई हो रही थी तेरे से, चल खत्म, फिनिश। यहां पर आते हैं दूसरे लोग अपन टाइप के कि यार कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, हम कोशिश करेंगे इसको सही करने की, हम डायरेक्शन कुछ ऐसा सर्किट बनाएं कि हमें पूरी वेव आउटपुट में मिल जाए और हम डायरेक्शन भी ना बदलें, यानी कि हम नेगेटिव को भी क्या बना दें, पॉजिटिव। ये हमारे पास पॉजिटिव Half था, वो तो मिलना ही था, हमने कुछ सर्किट के अंदर ऐसा करा कि हमको जो नेगेटिव Half था वो भी नेगेटिव नहीं हुआ, वो भी पॉजिटिव Half के फॉर्म में मिलने लगा। अब यहां पर अगर आप देखो, जब आपको आधी वेव आउटपुट में मिल रही थी तो उसे आप कह रहे थे Half Wave Rectifier, क्योंकि आउटपुट में मिल रही है Half वेव। मगर जब आपको पूरी की पूरी वेव आउटपुट में मिल रही है तो उसे आप कह रहे हो Full Wave Rectifier. तो यहां पर अपने पास दो तरह के Rectifier बने दोस्तों, और वो दो तरह के Rectifier कौन-कौन से थे? एक था Half Wave Rectifier जिसमें आपको सिर्फ Half वेव आउटपुट में मिल रही थी, और एक था Full Wave Rectifier जिसमें आपको पूरी की पूरी वेव आउटपुट में मिल रही थी। अब क्यूरोसिटी आ चुकी है कि बाबा जी ये बताओ कि करते कैसे हैं। यार जब बताऊंगा ना तो तुम कहोगे इतना आसान था, नजर बदली नजारे बदल गए। देखो भाई कहानी खत्म हो गया आपका Half Wave Rectifier. सबसे पहले हमारे जो डिवाइसेस हैं वो बहुत कम वोल्टेज पर वर्क कर रहे होते हैं। हम लोग यूज कर रहे होते हैं लैपटॉप चार्जर 19-20 वोल्ट के आसपास, मोबाइल चार्जर 5 वोल्ट पर। अगर बहुत फास्ट चार्जिंग है, बहुत हायर आउटपुट है तो हो सकता है कि वो उसमें वोल्टेज की रेटिंग थोड़ी सी बढ़ रही हो, बट इससे ज्यादा करंट की रेटिंग बढ़ रही हो, बट इससे ज्यादा हम रेंज में नहीं जाते, 20 वोल्ट 25 वोल्ट बस। मगर सप्लाई आ रही होती है 230 वोल्ट 220 वोल्ट सप्लाई आ रही है अपने पास। अब उसको सबसे पहले कम करना पड़ेगा। इसीलिए जब भी किसी Rectifier का सर्किट आप बनाते हो तो इनपुट में सबसे पहले आप बनाते हो एक step down transformer. Step down transformer क्या कहता है कि जो आपका इनपुट का वोल्टेज था उसको कम करो, एसी को एसी में ही, मतलब यहां पर ये एसी इनपुट था, इस एसी वोल्टेज को हमारे डिजायर्ड वोल्टेज के लेवल पर लेकर आओ। तो ये आ गए अपन लेकर। इनपुट में स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगाओगे आप सबसे पहले ताकि वोल्टेज की रेटिंग को कम कर पाओ। उसके लिए कुछ नहीं करना, बस कॉइल्स बनानी है, एक इधर और एक इधर, ठीक है। इस साइड कम टर्न्स ले लेना, ये अपन लोग पढ़ेंगे जब ट्रांसफार्मर पढ़ेंगे डिटेल में। अब क्वेश्चन ये उठता है, बाबा जी आप ये बताइए हमको कि यहां पर ये काम कैसे कर रहा है। तो देखो, जब तुम्हारे पास पॉजिटिव Half आया, ठीक है, सो ये वाला टर्मिनल आपके पास पॉजिटिव हो गया, ये वाला टर्मिनल उसके करस्पॉन्डिंग हायर वोल्टेज पर आ गया, ये नेगेटिव लोअर वोल्टेज पर आ गया। अब क्या हुआ, जब अपने पास यहां पर करंट क्लॉकवाइज था, पॉजिटिव Half आया, तो ये वाला टर्मिनल पॉजिटिव हो गया, हायर पोटेंशियल पर आ गया। तो जो डायोड का पी साइड है जो डायोड का पी साइड है वो हायर पोटेंशियल पे आ गया, तो उसने कंडक्ट करना स्टार्ट कर दिया। ये कंडक्ट करना, जब इधर कंडक्ट कर रहा है तो इधर भी अपने पास कंडक्ट हो रहा है उस समय। क्यों? क्योंकि डायोड का पी हायर पोटेंशियल पर है। मगर जैसे ही कहानी में ट्विस्ट आया, मतलब कि करंट अपोजिट डायरेक्शन में आया, तो अपोजिट डायरेक्शन में करंट आने पर यह टर्मिनल हो गया नेगेटिव, मतलब लोअर पोटेंशियल पे, ये हो गया अपने पास हायर पोटेंशियल पे, डायोड हो गया reverse bias. Diode reverse bias होगा, बोलेगा मैं कंडक्ट ही नहीं करूंगा। तो देखो यहां पर आउटपुट मिल रहा था, then again हमको इस सेक्शन में आउटपुट नहीं मिला। क्यों? क्योंकि फ्लैट लाइन आ गई थी। फ्लैट लाइन क्यों आ गई थी? क्योंकि रिवर्स बायस में अपन को कोई करंट नहीं मिलेगा। सो सिंपल ट्रांसफार्मर, एक साइड लगा दो डायोड, एक साइड सिंपल आपको लगाना है रेजिस्टेंस। जब ये पॉजिटिव Half आएगा पी साइड हायर पर रहेगी, कंडक्ट करेगा, नेगेटिव Half आएगा, पी साइड लोअर पर रहेगा, कंडक्ट नहीं करेगा। फॉरवर्ड बायस, रिवर्स बायस, कहानी खत्म। सिर्फ एक डायोड ने सारी की सारी जो एसी थी उसको Half Wave Rectifier मतलब आउटपुट में कन्वर्ट कर दिया, मगर Half वेव दी। हमको Half वेव नहीं चाहिए, हमको तो फुल वेव चाहिए। तो चलिए चलते हैं Full Wave Rectifier की तरफ। अगर मुझे बात करनी है Full Wave Rectifier की, तो Full Wave Rectifier के केस में क्या होगा? देखो इनपुट में तो एक ट्रांसफार्मर लगेगा ही। ये ट्रांसफार्मर क्या है, यहां पर आपने एसी इनपुट में दिया हुआ है, यहां से आप आउटपुट ले रहे हो। जब आप यहां से आउटपुट ले रहे हो तो ये स्टेप डाउन है, इसलिए यहां नंबर ऑफ टर्न्स कम है। ये जो दो वर्टिकल लाइंस बीच में दिखती हैं ये कोर को दिखाता है, ये ट्रांसफार्मर का सिंबल है, मतलब सिंबॉलिक डायग्राम है अपने पास, ठीक है। अब क्या हुआ, क्योंकि मैं Half Wave Rectifier के टाइम पर जब बात कर रहा था तो ऊपर एक डायोड लगा के रखा था मैंने, नीचे कोई डायोड नहीं था, एक सिंपल सा सर्किट बना के रखा था, वो आधी वेव आउटपुट में दे रहा था। मगर किसी ने कहा कि बाबा जी एक काम करते हैं, ऊपर भी एक डायोड लगा दो और नीचे भी एक डायोड लगा दो, तो ये Full Wave Rectifier देगा। हां, पार्शियली तुम करेक्ट हो, आधा अगर तुमने सिर्फ यहां पर एक डायोड ऊपर लगा दिया एक डायोड नीचे लगा दिया, मतलब कि कहानी में ट्विस्ट ये आ गया कि यहां पर ही लोड लेते, अगर ये बीच में लोड नहीं लगाते, क्यों लगाया बीच में, नहीं लगा रहे, तो अपन ने एक काम करते यहां, तो फिर क्या होता पता है, ऊपर वाला कंडक्ट करता तो नीचे वाला नहीं करता, तो ओपन सर्किट रहता, मतलब कि ऊपर से करंट फ्लो हो सकता था मगर नीचे वाला रिवर्स, और नीचे वाले को अगर करंट करता तो ऊपर वाला रिवर्स बायस हो जाता, मतलब कि जब ये ऑन होगा तो ये ऑफ, ये ऑफ होगा तो ये ऑन, कभी कंडक्ट ही नहीं कर सकते थे। इसीलिए हमने लोड को यहां साइड में ना लेकर बीच में ले लिया, ताकि हमारे पास एक पाथ बन जाए। जब ये यहां पर पॉजिटिव Half आएगा तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, ये नेगेटिव हो जाएगा, यानी कि डायोड D1 जो है उसका पी साइड हायर पोटेंशियल से कनेक्टेड है, तो ये कंडक्ट करेगा, ये ऑन हो जाएगा, मगर ये नेगेटिव है, मतलब कि इसका जो पी साइड है वो लोअर पोटेंशियल से कनेक्टेड है, मतलब कि ये ऑफ हो जाएगा। सो अब जब ये ऑफ हो गया तो यहां से कोई करंट जाने वाला नहीं है, करंट आएगा यहां से इस तरह से।
सो करंट आपके पास जा रहा है, let us say this is X, this is Y, so current is going from X to Y. मगर जब कहानी में ट्विस्ट आएगा दोस्तों, उल्टा, मतलब कि अब नेगेटिव Half आया, नेगेटिव Half आया तो ये आपके पास हो जाएगा पॉजिटिव और ये हो जाएगा नेगेटिव। अब क्या हुआ, अब जो डायोड D2 है वो कह रहा है कि मैं ऑन, क्यों? क्योंकि इसका P connected हो गया पॉजिटिव से और इसका जो डायोड D1 है इसका P connected हो गया नेगेटिव से, तो ये ऑफ हो गया। करंट अभी भी यहां से आया, ऐसे आया, ऐसे आया और यहां गया। मतलब कि चाहे पॉजिटिव Half आए चाहे नेगेटिव Half आए, दोनों केस में करंट X to Y, मतलब करंट अपनी डायरेक्शन नहीं बदल रहा। तो आपको आउटपुट में जो Waveform मिलेगी वो पूरी मिलेगी, नेगेटिव Half में भी मिलेगी, पॉजिटिव Half में भी मिलेगी, और साथ में यहां पर क्या है, डायरेक्शन बदलने वाली नहीं है। तो क्या करा हमने, दो डायोड लगाए, बीच में हमने लगा दिया एक लोड, इसे अपन कहते हैं centre trapped full wave rectifier. Centre trapped क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि यहां पर बीच में हमने एक लाइन लगाकर रखी हुई है। अब इस चीज को मैंने आपको, चिंता मत करो, बाबा जी को पता है डिटेल देनी है, तो यहां पर तुमको डिटेल देने की कोशिश करी है कि जब पॉजिटिव Half आएगा तुम्हारे पास, उस केस में ये टर्मिनल पॉजिटिव, ये टर्मिनल नेगेटिव, ये डायोड ऑन, ये डायोड ऑफ। अगर ऐसा है तो ये करंट इस तरह से फ्लो होगा। अगर हमारे पास नेगेटिव Half आएगा तो ये वाला टर्मिनल लोअर पर, ये वाला पॉजिटिव। उस केस में क्या होगा, उस केस में ये वाला डायोड हो जाएगा ऑफ, ये हो जाएगा अपने पास ऑन, करंट इस तरह से फ्लो होगा। दोनों केस में जो लोड है, यहां पर करंट, ये एक्स टर्मिनल है, ये वाई, दोनों केस में टर्मिनल एक्स से टर्मिनल वाई की तरफ मेरा जो आउटपुट है वो जा रहा है, डायरेक्शन नहीं बदली, मुझे पूरी की पूरी वेव आउटपुट में मिल गई। और अब से कहा जाएगा कि अब आप हमको Waveform बनाकर दिखाओ, तो डायोड की अपन Waveform भी बनाकर दिखा देंगे, और जो मैंने समझाया है वो पूरी की पूरी वर्किंग तुम्हारे सामने है आंखों के। इस वर्किंग को एज it is पढ़ लेना, कहीं पर नहीं मिलने वाली। बहुत सिंपल शब्दों में मैंने इसको तुम्हें लिखकर दिया है और पूरे मार्क्स मिलेंगे। और Waveform की बात की जाए तो ये आपके पास था इनपुट, आपको जो पॉजिटिव Half है वो भी मिल रहा है, जो नेगेटिव Half है वो भी पॉजिटिव के फॉर्म में ही मिल रहा है। ये नेगेटिव Half था, ये पॉजिटिव के फॉर्म में, ये आपके पास आ गई इसकी इनपुट आउटपुट Waveform. तो एक छोटे से वीडियो के अंदर मैंने आपको half wave rectifier, full wave rectifier सब बता दिया। और अब बता देता हूं तुमको कि क्यों अपन को परचेज नहीं करना चाहिए लोअर क्वालिटी का या फिर सस्ता चार्जर, क्योंकि वहां पर ये जो आउटपुट है ना ऐसा मिल रहा होता है, वो फिल्टरिंग नहीं करते हैं, और फिल्टरिंग नहीं करते हैं तो अपने मोबाइल के साथ दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि पल्सेटिंग आउटपुट आपको मिल रहा होता है और पल्सेटिंग आउटपुट की वजह से आपका डिवाइस खराब हो सकता है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यहां पर तो खत्म हो गया तुम्हारा ये वाला पार्ट। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, और टीम PHYSICS BABA के साथ टीम अप नहीं हुए हो तो जल्दी से हो जाओ, क्योंकि और भी बहुत सारी चीजें हैं जो एक्स्ट्रा मिलती रहती हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाबा जी की तरफ से जय हो।